बुट मॉनिंग पहरे बच्चो, आज डेट 15 सेप्टेमबर, और मैं हूँ आपके जुके ट्रकूर्ट मिमा, तो हम करेंगे वर्क्षीट नमबर 31, समाज इक विज्ञान कक्षा 10, तो बच्चो, आज हम पढ़ेंगे नेशनलिजम इन यूरोप, ठीक है, यूरोप में नेशनलिजम किस तरीके से आया, इसकी बात करेंगे, और इडल उफ नेशनलिजम बाई, फ्रेडरिक सोर्यू, तो इन्होंने ऐसा क्या किया था, ये देखेंगे, फ्रेंच रेविलेशन 789 ने किस तरीके से नेशनलिजम को लेके आने में हेल्प की थी, ये जानेगे, चलो बचले एक बार सबसे पहले, ये समझने से पहले कि यूरोप में नेशनलिजम आया कैसे, ये समझना ज़रूरी है कि नेशनलिजम होता क्या है, है ना, तो ये हम देखेंगे कि नेशनलिजम है क्या, उसके बाद हम जानेंग जो इन्होंने पेंटिंग बनाई थी उनका क्या तो देख रुझे यह वो पेंटिंगnej जो इन्होंने बनाई थी और आम निए एक पेंटिंग नहीं बनाई यह ऐसी चार पेंटिंग स्धेश्टी पणार्ट और समौं कोई दूए पुलिक्स्यामर्टि को देो हम अविपmeter हमेंyesonolism in Euro urban right हमें पता हम लेकिन हमें नहीं पता ऌहां स्वर्ग कैसा है लेकिन हमें कहता है कि इस पर रहते हैं कि अर्थ बंचा कर्लों अस्वर्ग मिले हैं उर इसिया और तो हमें क्या है और अलग अलग से फोटो भी होते हैं शिर जी भगवान की शकल जो होती है किसी मूरत में कैसी होती है किसी मूरत में कैसी होती है तो इसी तरीके से हमें क्या एक तरह से हमारे दिमाग में कुछ चीजे डाल दी जाती है एक तरह से हमें सपना दिखाया जाता है किसका स्वर्ग का सबना है, और चलो ठीक है, स्वर्ग तो कह दिया, अब स्वर्ग कैसा? वहाँ पर बहुत सारी परियां रहती हो, बहुत सारा दाम भी ना करना पड़ता हो, और सुंधर भी वहाँ पर बहुत हो जाते हैं जाने के बाद, तो यह चीज़े किसे बनाई, यह कि करें भी स्वर्क जो भी जन्नत कहा जाता है जो भी कुछ कहा जाता है तो इस तरीके से बच्छपन से हमारे अंदर चीजे ताल दी जाती है कि यह नहीं करोगे तो भगवान ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे चीज़ दाल दी जाती है एसा ही हुआ जो फ्रेडरिक सोर्यू जो थे या सार्यू जो थे उन्होंने क्या किया एक पेंटिंग बनाई उसमें लोगों को सप्ने दिखाए कि जो हमारे सपनों का राष्ट्रे होगा ठीक वो ऐसा होगा जिसमें जो लोग निरंगपुष राजा है जो एपसलिस्ट राजा है उसको तो धमस हुआ पड़ा है यहां पर यह किस तरीके से जो पेंटिंग से धमस्त हुई पड़ी है और यह जो सतंतरता की प्रतिमा है ठीक है स्टैचू फ लिबर्टी है इसके एक ह प्रेंटिंग बनाई और यह देखें कितनी लंबी लाइन लगी है लोगों की जिसमें अमेरिका यूरोप आदमी औरत सब बच्चे एक्वली चल रहे हैं तो यह सपने दिखाए गई ठीक है यह जो आपकी फ्रेंच रिवुलिशन होने से सपने दिखाए गई जब लोगों अच्छाए के सपने दिखाए जाते हैं तो वो उसको पाने के लिए फिर कुछ कोशिश करते हैं ठीक है यह तो हमारी होगे पेंटिंग की बाद जो चेप्टर में शुरुआत में बात की गई है ठीक है इस चेप्टर में हम फ्रेंच रिवुलिशन के बारे में पढ़ेंग है ठीक है या फिर कोई भी अलग अलग जाती मुझे याद नहीं आ रही है अब लगा लेकिन अगर हमारे भारत पर बात आती है तो हम क्या है भरती है ठीक है मुस्लमान है सिख है हिसाई है हम अलग अलग लेकिन जब हमारे देश पे जब हम दूसरे देश में जाएंगे तो एक ऐसे नाम से जोड़ना स्टार्ट कर देते हैं, यानि कि उनके इंट्रस्ट एक हो जाते हैं, हमारा भारत देश आगे बढ़ना चीए, जब वह भावना आनी स्टार्ट हो जाती है, तो उसको बोलते हैं नेशनलिजम, अभी भी मुझे पता है नहीं समझ में आया, तो अवन्ति हो गया, माले राज्य हो गया, आयोध्या हो गया, तो यह अलगालाग राज्य थी, देश नहीं था भारत खेक है, भारत को मतलब देश, एक नेशनकिन ने बनाया, अंग्रेजोंने बनाया, थीक है, में इनली अंग्रेज आए, उन्होंने इतने अत्याशार कि सब लोगों को एक दूसरे के अत्याचार मतलब सुन-सुन के कि लड़ने के लिए यह जो थे अंगरेश थी इसका लड़ने के लिए पूरा देश एक हो गया क्योंकि ये एक सत्ता ऐसी थी जिसने पूरे देश पे राज किया अब इस एक को भगाने के लिए पूरा देश एक हो गया तो क्या हो गया कि nationalism in Europe, यानि कि Europe में राष्टेवाद का उधे ही क्यों हुआ, तो हुआ ये कि सताय तो लोग जाई रहे थे, ठीक है, बड़ी ही interesting कहानी है, अभी आगे जब पढ़ेंगे इसको, तो आज तो सुरफ एक तरसे कह सकते हैं कि इंट्रो है, ठीक है, आज तो सुरफ ट्रेलर है इस बाते बनती हैं तो बातों को लोग फोलो करना स्टाट करते हैं, अब जैसे माननों सब लोग पूरे की पूरे जो बहुत अच्छे लोग है, बड़े बड़े लोग है, अगर हमें हमें बहुत अच्छे सबने लग जाएं, माननों को ये XYZ पार्टी आएगी, ठीक है, और सा ना बुद्धी जी वी वर्ब कह रहा है कि यह वाली पार्टी आके हमें बिल्कूल माला माल कर देगी तो हम तो इसी को वोट देदेंगे ना सारे के सारे जैसा होता है है ना तो ऐसे ही हुआ तो इन लोगों ने सपने देखने स्टार्ट कर दिये कि अच्छा पहले तो बिचा किया जनतांत्रिक और समाजिक गनतांत्रों कि ऐसा होगा जिसमें यूरोप डेमोक्रेटिक और सोशल रिपबलिक जिसमें यूरोप अमेरिका मैन वूमेन सबको इक्वली दिखाया गया ठीक है फिर एक सबतंतरता की परतिमा बनी हुई थी जो मैंने आपको दिखाई स्टे Satya मैं ने हम्ने जान आचुक, समागश्यक को चर्टर घ्र वूमेरोटां ठीक तो दिखाया गया फिर कामवाम करने के लिए तो अब हुम देख लेते हैं एक बार अपनी वर्क्षीट में किया क्या लिखा हुआ है इन 1848, Frederick Soryu, a French artist, prepared a series of four उन्होंने एक प्रिंट्स बनाये थे ठीक है ना? जिसमें उन्होंने क्या किया था? visualizing his dream of world made up of democratic and social republics देखिये उन्होंने 1848 में ये किया था तो आज हम ऐसे ही world में जिन्दा हैं इना? तो जिस तरीके से वो इसके पास से गुजर रहे थे तो सब इसकी वंदना कर रहे थे, सब इसको एक तरह से पूजा कर रहे थे एक हाथ में जो स्टैशो फ लिबर्टी थी उसके एक हाथ में enlightenment, enlightenment क्या होता है जब लोग जैसा मैंने अभी explain किया कि लोगों को अपने अधिकार के बारे में जागरूप हो गए थी ठीक है, charter of the right of a man, यानि कि दूसरे हाथ में उसका लोगों के अधिकारों का, पूरा का पूरा अधिकार पत्र था और जो absolutist जो institution होते हैं, निरों कुछ institution जो होते हैं उनकी जो धमस्त हुए पड़े थे, शेटर्ड हुए पड़े थे, जो टूपने के बाद जो रिमेंस बचे रहते हैं वो पड़े थे अब ये बात आती है, आपने 9th क्लास में पड़ा था, French Revolution, ठीक है, 1789 में हुआ था तो ये पहला ऐसा expression था, nationalism का जो उस ताइम पर देखने को मिला था पूरी ही वर्ल्ड में, जिसमें political और constitutional changes नजर आये थे और बाकी जो दूसरे राज्य थे उन्हीं से inspiration ले थी, यहां पर ट्रांसफर हो गए थी प्रभुसित्ता जो मुनार्क था में लुद्ध कोशला है पालने राजन साट chess, फिर राजय का ब रेटा बन गया इस तरीकी सरंथी इस तरीकी सर्वा बन थे त Mexican कोई रहा होता है थीक है तो बहुत है और तो रचले बास राज कर रहा है तो पहले ए लग मज़ुक्राग है कि थी काषग अ मिलाओ कि लोग ही नेशन की जो डेस्टिनी है उसको बनाएंगी अब 19th century में जो नेशनलिजम इमर्ज हुआ था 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 फोर्स विच ब्रोट अबाउट स्विपिंग चेंजिस मतलब इतने जवर्दस्ट चेंजिस लेकर आया था और में जो पॉलिटिकल हो दोगों के दिमाग में उसके टीज हुआ इन बार जानी जीतिक ट्रिंगा जैसे जर्मनी और इमेरिका ठीके इस तरीके से रज्जे बने स्टार्ट हो गई ठीकर अखेर अमेरिका तो पहले in a place of multirational dynastic empire of Europe यानि कि पहले क्या थे लिकिन अब एक नेशन स्टेट बन गए इन विच वस इन विच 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 बने जाएंगे जो भी चीज़े होंगी जो भी लोग बनेंगे वो सिटिजन्स पराएंगे यानि कि सिटिजन्स अपने जो राजा है वो खुझ चुनेंगा इसा नहीं होगा कि बापवला राज चलता रहेंगा तो आप रिजन आप वैसे ये बापवला राज आप बोल नामत ये जिस में आपको संझाने के लिए बोल रहीं रिजन फॉर दर राज आप नेशनलिजन इन येरोप एक है अपसूलिटिजम स्प्रेड अफ लिबरल आइडियास ऐसा वधना कि अपसूलिटिजम कैसे रिजन हो सकता है क्योंकि इतना सता थे थे ये एक राजा इतना कंट्रोल करता थे थे टेक्स भी ले ले लेगा उन लोगोओं को मार भी लेगा उनसे अपने घर मेंबे काम बालेगा उनसे घी खे रेले हम कर celui beni क्या लेगा जब मन करेंगा जब युद छिडएगा ऊंको इन बिचार बीटरीमी लेजएग इतना गुरा हाल थ waiter थे लोगोगों लोगो दुख के कारण एक आग अग thing तिक एक हो गे थे, spread of liberal ideas, slogan of liberty, equality, fertility, यानि कि सब लोग चाहते थे कि liberty होनी चाहिए, अजादी होनी चाहिए, सब को equal treatment मिलना चाहिए, भाहईचारे की भावना डेवलेफ हो गई थी, educated middle class ने और जादा educate करना start कर दिया था, तिक अब हम करेंगे questions. यह बहुत इंपोर्ट अप्रण चेटर है अपका, और शयाद हिस्टरी में दो ही चेटर हैंगे, इसा तो नहीं जरूरी तो नहीं कि यही बाले कोश्न सा जाएंगे, तो आपको वक्षिट को अपर ध्यान से देख लो क्योंकि यह आपकी बुक के ही चक्टर्स है यह पहला क्लियर एक्सप्रेशन था निशनलिज्म क्यों क्यों कि दिस रिवोलुशन अंड़ अप्सुलिटिस्ट मुनार्क एंट इंट्रस्टेड द पावर तो ग्रूप तो जो गवर्नेंस होगी लोग करेंगे और इसका फ्यूचर भी लोग भी डिसाइड करेंगे तो प्रोसेस अफ्रीशन अफ न्यूस नेशन स्टार्ट इसी से नए नए अलग जगयों पर निशन बनने स्टार्ट होगे तो अब वट इस एप्सुलिटिसम क्या होता है जब जो एक ही बंदे के हाथ में पाओर हो जाती है और उसके पिछे वो किसी की नहीं बहुंता है मतलब अपने अपिस बुच करता रहता है क्या कोई अवाज ही नहीं पा सकता है कोई किसी ना गौर्ट का रूल है तो लोग कहां चले जाएगे अगर कोई गलत लाबना देगी त बंददा अपने आप ही सब किये जा रहा है तो अशी सरकार होती है ठीक है अब दूसरा पूचा हुआ है एक निट इसमें इन बिहुए नमाच मेक्ष्ट हो你說 जो एलन की च्रांट फिर त्यों हब तो को सुनारी रूल है Absolutism का अब खतम हो गया है The room remains scattered on the ground in the front of a statue symbolize the end of Absolutism असल में अंसर तो सरफ अतना ही है बाकी तो महीं से उखाया हुआ आपकी कोस्टन से है ना लेकिन आता तो अंसर हमारा कहा से होता है कोस्टन सही होता है Q3 Mention the feature Mention the nature of European nationalism 19th century The nature of 19th century European nationalism असल क्या था एक नेशन की spirit जा गई थे लोगों Essence of shared identity सब लोगों के एक shared identity हो गई थी हम भी इसे सताय जा रहे तो उम भी इसे सताय जा रहो चलो मिलके लड़ते इससे Essence of shared history and heritage इस तरीके से हमारा एक sense है कि हमें अंग्रेजिनों बहुत सताय हुआ है और हम लोग कहते हैं चाहिए किसी भी धरम का कोई भी बंदा हो सब कहते हैं कि अगर जोने इस तरीके सताया उस तरीके सताया 15 अगस्त को हम बिलकुल ऐसे फेस्टिवल की तरह मनाते हैं उससे कोई फरक नी पढ़ता हम किस religion से बिलोग करते हैं 162 फरेटरिक स्टिवल कि फीचर फेंट एससे कोड़ी है यां प्रॉडियर किस पीचर फेंटिव अरिंठ वसेटीडी इस इस पाilडियों इसपिटर की पेंटूइइ सेत्टिवारिपोरी तो सब लोग जब गुजर रहे थे वहां से तो पूजा कर रहे थे और डेमोपरेटिक और सोचल रिपब्लिक्स को रिलाइस किया है याने कि उनकी कल्पना की गई थी इस प्रिंट में तो अभी तो और भी प्रिंट आएंगे हम पहले प्रिंट की बाती है तो आगे हम करेंग अगले वकश्षीट में अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका पसंद है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि आपके लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और जादा अच्छी वीडियो और जादा इसीए वी में सम याकि हमें पता लगे कि किस लेवल का कंसेप्ट आपको समझाना है थेंक यू, have a nice day, we God bless you